C I E T N C E R T के ज़रिए पेश है। तीसरी जमात के लिए माहौलियाती साइंस की समई दरसी किताब Aas Pass का छठा सबक, खाना अपना अपना, सफ़ा नंबर छत्तीस। इस सफ़े पर सात बच्चों की तस्वीर दी गई हैं, जिनके मुख्तलिफ़ ख़याल हैं। एक बच्चा, कल रात मैंने बाजरे की रोटी और गुड़ खाया था। दूसरी लड़की, मैंने दाल भात बनाया था। तीसरी लड़की, मेरे घर तो कल खाना ही नहीं बना था। चौथा लड़का, दादी के साथ हम गुरुद्वारे गए थे, वहाँ लंगर में दाल रोटी खाई थी। पांचवी लड़की, मेरी माँ ने मछली बनाई थी, मैंने खूब खाई, बहुत मज़ेदार थी। छठी लड़की, माँ ने खीर पूरी बनाई थी जो मुझे अच्छी नहीं लगती, इसलिए मैंने अंडे की भुजिया खाई। सातवां लड़का, मेरी माँ जिस घर में काम करती है वहाँ से नूडल्स लाई थी, सबको मज़ा आया। सफ़ा नंबर सैंतीस। तुमने कल क्या क्या खाया था? थाली में उनके नाम लिखो। इस सफ़े पर एक थाली दी गई है जिसमें छह लाइनें हैं, जिनमें आपको अपने ज़रिए खाए गए खानों के नाम लिखने हैं। अपनी अपनी थाली में तुमने जिन खानों के नाम लिखे हैं उन्हें ब्लैक बोर्ड पर लिखो। क्या तुम्हारी क्लास में कल सबने एक जैसा खाना खाया था? ऐसा क्यों? तस्वीर में तुमने देखा कि एक बच्चे के घर खाना पका ही नहीं था। इसके पीछे क्या वजह रही होगी? क्या तुम्हारे साथ भी ऐसा हुआ है कि भूख लगी हो और कुछ भी खाने को नहीं मिला? अगर हाँ तो क्यों? तुम्हें कैसे पता चलता है कि भूख लगी है? जब तुम्हें भूख लगती है तब तुम्हें कैसा महसूस होता है? बच्चों से ताल्लुकात इस्तवार करना और ऐसे माहौल कायम करना ज़रूरी है कि जहाँ वो अपनी बात बिला झिझक कह सकें और उनकी बात हस्सास होकर सुनी जाए। एक दूसरे के खाने के बारे में जानकर हम अपने खाने की आदत से मुतालिक शर्माने और झिझकने वाली ज़हनियत से हट सकते हैं। इससे दूसरे लोगों के बारे में हमारी समझ में इजाफ़ा होगा। सफ़ा नंबर अड़तीस।
विपुल का ख़ानदान। विपुल के ख़ानदान में कुछ लोग ऐसी कई चीज़ें नहीं खाते हैं जो वो खाता है। तुम्हें क्या लगता है उसके ख़ानदान के लोग वो चीज़ें नहीं खाते हैं या खा नहीं सकते? आओ विपुल के ख़ानदान के बारे में पढ़ें। स्कूल से घर जाते वक्त विपुल ने एक भुट्टा खरीदा। घर पहुंचकर उसने माँ से पूछा, माँ, छुटकी कहाँ है? मैं उससे मिलना चाहता हूँ। माँ ने कहा, छुटकी अपने कमरे में है। विपुल ने दादी का हाथ थामकर कहा, दादी, तुम भी मेरे साथ ऊपर चलो ना। माँ ने उसे रोकते हुए कहा, मैंने बा की रोटी दाल में भिगोकर रखी है, पहले वो तो खा लें। आज तो दाल में शक्कर ठीक से डाली है ना? यहाँ नागपुर आकर तुम लोग खाना बनाने के अपने तरीके भूलते जा रहे हो, दादी ने विपुल की माँ से कहा। माँ ने जवाब दिया, मैंने चख कर देखी है, बढ़िया बनी है। विपुल ने दादी की थाली उठाई और सीढ़ियों की तरफ़ दौड़ा। दादी, जल्दी चढ़ो ना, विपुल ने पुकारा। दादी ने कहा, जब मैं तुम्हारी उम्र की थी तब मैं इतनी देर में सीढ़ियाँ तो क्या पहाड़ भी चढ़ जाया करती थी। विपुल ने अंदर जाकर अपना भुट्टा मामी को थमाया और हाथ धोकर छुटकी को उठा लिया। अचानक छुटकी ने रोना शुरू कर दिया। ये अब ऐसे चुप नहीं होगी, इसे भूख लगी है, कहते हुए मामी छुटकी को दूध पिलाने बैठ गईं। दादी सीढ़ियाँ जल्दी क्यों नहीं चढ़ पाईं? दादी को किस तरह की दाल खाना पसंद है? सफ़ा नंबर उनतालीस। कहानी में जितने लोगों का ज़िक्र किया गया है, उनमें से कितने लोग भुट्टा आसानी से खा पाएँगे? क्यों? क्या सभी बूढ़े लोग भुट्टा खा सकते हैं? क्यों? चार महीने तक छुटकी सिर्फ़ अपनी माँ का दूध पिएगी, यही इसका खाना है। सोचो क्यों? अपने बड़ों से पूछकर जदूल को भरो। यहाँ एक जदूल दिया गया है, जिसके दो कॉलम हैं। पहले कॉलम का उन्वान है क्या क्या खा पाते हैं। दूसरे कॉलम का उन्वान है क्या क्या नहीं खा पाते। बच्चा क्या क्या खा पाते हैं, क्या क्या नहीं खा पाते। जवान क्या क्या खा पाते हैं, क्या क्या नहीं खा पाते। बूढ़ा क्या क्या खा पाते हैं, क्या क्या नहीं खा पाते।
यहाँ आपके जवाबात के लिए खाली जगह दी गई है। ये तो थी कुछ चीज़ों को खाने और नहीं खाने की बात। क्या हम वो सब चीज़ें खाते हैं जो हम खा सकते हैं? हमेशा नहीं ना? आओ बात करें उन चीज़ों की जिन्हें हम खाते हैं। जिन चीज़ों को तुम अक्सर खाते हो, उन पर निशान लगाओ। चावल, रागी, मक्का, बाजरा, गेहूँ, जई, कप्पा यानी टेपिओका और जौ। हमारा खाना ज़्यादातर इन्हीं चीज़ों से बनता है। जो चीज़ें जहाँ आसानी से पैदा होती हैं, वहाँ पर वो ज़्यादा खाई जाती हैं। सफ़ा नंबर चालीस। मालूम करो उनमें से कौन कौन सी चीज़ें कहाँ कहाँ ज़्यादा खाई जाती हैं। हम लोग अलग अलग चीज़ें तो खाते ही हैं। एक ही चीज़ का इस्तेमाल करके अलग अलग खाने भी बनते हैं। मालूम करो और लिखो कि गेहूँ और चावल से क्या क्या बनता है। यहाँ दो खाने दिए गए हैं। पहले खाने में गेहूँ को लिखा गया है। इससे रोटी और हलवा बनता है। बाकी चार खानों पर आपको लिखना है कि गेहूँ से और क्या पकाया जा सकता है। दूसरे खाने में चावल लिखा है, जिसमें डोसा और पुलाव लिखा गया है। बाकी चार खानों में आप बताएँ कि चावल से और क्या-क्या बन सकता है। तुमने कितनी चीज़ों के नाम लिखे? इसी तरह अलग-अलग जगहों पर अलग-अलग तरह की दालें, सब्जियाँ, फल, गोश्त वगैरह खाए जाते हैं। कुछ लोग कुछ पसंद करते हैं तो कुछ लोग कुछ और। अब बात करते हैं पसंद और नापसंद की। पसंद और नापसंद। तीन चीज़ों के नाम लिखो जो तुम्हें खाने में पसंद हैं और तीन चीज़ें जो नापसंद हैं। पसंद, नापसंद। इन दोनों अल्फाज के सामने आपको खाली जगह दी गई है जहाँ पर आप अपने जवाबात दर्ज कर सकते हैं। क्या तुम्हारी पसंद नापसंद तुम्हारे ख़ानदान के अफराद से मिलती जुलती है? क्या तुम्हारी पसंद नापसंद तुम्हारे दोस्त की पसंद नापसंद से मिलती जुलती है? सफ़ा नंबर इकतालीस। आओ अब कुछ लोगों से बात करें और मालूम करें उन्हें क्या खाना अच्छा लगता है।
ली चिन, मैं हांगकांग में रहती हूँ। मुझे और मेरी माँ को सांप खाना बहुत पसंद है। जब भी हमें सांप खाने की ख्वाहिश होती है तो हम करीब के एक होटल में जाकर लंग होफिन खाते हैं। रोज़ी, मैं कश्मीर में रहती हूँ। सरसों के तेल में पकी हुई मछली मुझे बहुत पसंद है। एक बार हम लोग गोवा गए थे, वहाँ हमने मछली खाई, मगर मज़ा मुख्तलिफ था। मेरी माँ ने बताया कि ये नारियल के तेल में पकी हुई समुद्री मछली है, मज़ा तो मुख्तलिफ होगा ही। थॉमस, मैं केरला में रहता हूँ। मुझे सबसे अच्छी दो चीज़ें लगती हैं। वो चीज़ें मेरे घर के आँगन में ही उगती हैं, एक ऊपर ऊँचे पेड़ पर और दूसरी ज़मीन के नीचे। नारियल डालकर बने हुए किसी भी शोरबे के साथ उबले हुए टैपिओका मिल जाएँ तो मज़ा आ जाता है। ये बहुत मज़ेदार होता है। बच्चों से उनके ख़ानदान से वाबस्ता तजुर्बों को साझा करते हुए खाने पीने के तौर तरीक़ों में सकाफ़ती तनव्वु पर तबादला ख़याल करें और उनका एहतराम करें। सफ़ा नंबर बयालीस। हम क्या खाते हैं, उसके पीछे क्या वजूहात होती हैं। दी गई वजूहात में से जो तुम्हें सही लगे उस पर सही का निशान लगाओ। इसके अलावा और भी वजूहात हो सकती हैं, उन्हें खाली जगह में लिखो। आसानी से क्या मिलता है, हम क्या ख़रीद सकते हैं। रस्मो रिवाज, जो चीज़ें खाई जाती हैं उन पर सही का निशान लगाओ। किसी चीज़ के बारे में मालूम ना हो तो अपने उस्ताद से पूछो। केले के फूल, सहजन के फूल, खुम्बी यानी मशरूम, कमल डंडी, लाल चींटी, बासी रोटी, नारियल का तेल, मुर्गी का अंडा, अरवी के पत्ते, चूहा, मछली, बाजरे की रोटी, मेंढक, ऊँट का दूध, गोभी, गोश्त, कलौंजी, केकड़ा, घास, आंवला, चने की रोटी।
खाने पीने की ऐसी चीज़ों के नाम लिखो जो तुमने कभी नहीं खाई, लेकिन खाने को जी चाहता है। यहाँ आपके जवाबात के लिए खाली जगह दी गई है। इसी के साथ 24 असबाक की किताब Aas Pass का छठा सबक खाना अपना अपना यहीं ख़त्म होता है। सौती ताउन, तलत खान।
अभी आप सुन रहे थे ये ध्वनि पाठ्य पुस्तक। तकनीकी नियंत्रण बटी लैंगलिंगडो, तकनीकी सहायक विकास सांगवान, निर्माण सहयोग मीनाक्षी कुकरेती, निर्माण एवं निर्देशन वंदना अरिमर्दन तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.